भारत और पाकिस्तान के बीच राजनीतिक मुद्दों की बजह से 2007 के बाद से कोई टेस्ट श्रिंखला नहीं खेली गई है। दोनों टीमों को सिर्फ ICC प्रतियोगिताओं में और मल्टी नेशन टुर्नामेंटों में आपस में बिर्टे देखा गया है। इंग्लेंड और बेल्स क्रिकेट बोर्ट ECB द्वारा भारत पाकिस्तान टेस्ट सीरीज की मेजबानी की पेशकश के कुछ खंटों बाद आइसलेंड क्रिकेट ने ट्विटर पर तीखी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने मजाकिया अंदाज में ट्विट किया कि हम भी इस टेस्ट सीरीज की मेजबानी की पेशकश करते हैं और स्नाइप सुरक्षा सहित कई बेहतर सुविधाएं प्रदान कर सकते हैं। आइसलेंड क्रिकेट ने ट्विट किया कि हमने सुना है कि इंग्लेंड और विल्स क्रिकेट बोर्ड एसीबी ने भारत और पाकिस्तान के बीच टेस्ट सीरीज की मेजबानी करने की बात की है। हम आदेकारिक तोर पर एट आइसी सी घोशना करते हैं कि हम भी ऐसा करने की पेशकश कर रहे हैं और जून और जुलाई में लगभग 24 घंटे की दिन की रोशनी के साथ साथ मैच को कवर करने वाले बेहतर ट्वीट भी कर सकते हैं। यही नहीं हम स्नाइपर सुरक्षा भी दे सकते हैं। आइसलेंड क्रिकेट ने इसके बाद एक और ट्वीट किया। के लिए कुलहाडी फेकी जाएगी। प्रशन्सक ने 2020 की एक वीडियो को भी साजह किया जिसमें आइसलेंड यूरूपियन सीरीज की मेजवानी करने के लिए पूरी तरह से तैयार था लेकिन COVID-19 लॉकडाउन की वजह से विजेता का फैसला कुलहाडी फेकने से हुआ आइसलेंड क्रिकेट ने प्रशन्सक के ट्वीट पर जवाब दिया कि हम नए नियम का सुझाब देने वाले कोई नहीं होते हैं लेकिन इस वीडियो को देखते हुए निश्चित रूट से एक बात कही जा सकती है कि अगर भारत और पाकिस्तान के बीच तीन टेस्ट मुका